पूर्व की कमलना सरकार के कारकाल की जाच का मन बना लिया है। पूर्व की कमलना सरकार के कारकाल की जाच कराने जा रही है। को भी ना सरकार ने घेरा था और उनके रिसार्ट पर तोड़ फोड़ की करवाई की गई थी। तो इस तमाम बातों के बाद अब शिवराज सरकार जो है कमलना सरकार के कारकाल की जाच कराने जा रही है। और इस पर मंत्री तुलसी सिलाबाट और कमल पटेल भी समिती में शामिल हैं। कमलना सरकार के कारियों की समिक्षा करके ये समिती सरकार को अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। पिछली सरकार ने भी शिवराज सरकार के कारियों की जाच कराई थी। और इस जाच के घेरे में पूर मंत्री संजिय पाठग भी नाच सरकार के निशाने पर थे। और ये जो समिती अब बनाई गई है वो कमलना सरकार के कारेकाल की जाज करेगी तो मद्यप्रदेश में बदलापुर पार्ट टू अब दिखाई देने वाला है और इसी पर ये हमारी खास चर्चा आज है और हम सीरे चलते हैं हमारे ग्रूप एडिटर रिजवान एमस सिद्धिकी जी के पास विजवान जी, एमपी में बदलापूर पार्ट टू, क्या कहेंगे? भुलकुल अविनाश आडियो आ रही है, कई आडियो आ रही है मुझे लगता है किसी की टीवी ओन है जी, मैं नहीं भी हमारे साथ दुश्ट अगर उनकी टीवी ओन है अब करते हैं, जी टीवी ओन है, किसी की टीवी ओन है आडियो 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 हो रही है, पीसी आतोलाइस को ठीक है यहाच सुट अब और मानुश्ट पार्ट पूस्पी जादी अट्ट रही है अवाइड निया भी मैग कि अरोफ लगाती है और यही आरोफ लगता रहा है जब पश्मे थे तो इसकार आप कारवाई नहीं अब आपकी सिर्कार आप कारवाई नहीं है इसकार एक मत्री समू बनाया गया है जो पिछले छे माहा में कारवाईयों पर रस्ट अचार आपकी और इस पर शुरू करने कि अगर आपा जाये कि इस तहे कि रिजवान जी जी आपके थोड़ा सब्सक्राइब और फिरोज सिद्ध की जी से बजारिश करूंगा कि यदि उनका स्पीकर ओन हो मोबाईल का तो बंद करने कर प्या बिल्कुल कर देख कई तरह की आवाज ने रही जी वहां से हमारे तरफ से यह वह कहेंगा तो आप विकास जी यदि आप मेरी आवाज कुन रहे है और आपके मोबाईल के यह अदि पिकर ओन है तो बंद कर दीजे तो आपका मोबाईल के खुला हूआ हो तो आप उससे बंद कर दीजे थोड़ी नौईज आ रहे है अ अ इस तरह की गरवणीगा इसे कुछ लोग देखते हैं कि रूटीम कारवाई हैं पीछे की सरकार ने तक्रिक क्या दार पर जो भी काम किये हैं उस पर जायाज किया जायेगा और जो ज़रूरी है वो रहे कर ज़रूरी है जायागा ऐसे पारे की चीज़े हैं लेकिन अभी यह शुरूबात की इतिफाथी है कि सरकार बनते ही कौंग्रेस की सबसे पहले बीजेपी के जो नेता निशाने पर आए जबुत है मिश्राक अप्से तो निशाने पर आए इसे नाइए कि अला ज़्च के बुराती अब आदले शुरूव ज़स्क्त से पहला उन्ते कि प्रभाइब का पुजिस्पत के वहां से था दिया गया और उसके बाद प्रेंडर जो पॉटाला है उसके लगादार उप्रेती की कुशिश की गई और जोईने की कुश्च पे उनके सभी आप कि तर कालीमंजी रहती है पर उसके कुछ कुछी है और अब इस्थफाग यह है कि वही दॉप्रटर दुर्स्तम विष्टा विष्टा में इसके गई है जल्जाश करेगी पिछले की सब्कार के सरगे तरो सथी क्या कहेंगे आप शे महने ने जो भी काम किये है उसकी समिक्षा होता है जबाती है जबंड़ नो करने के मामले में फैल होगई और यदि नरोत्तम मिश्रा जी ये कहते कि ये आटा किसने चोरी किया है और हम इसकी भी जाज करेंगे तो मुझे बड़ी खुशी होती कि उनके गईवों का पूपे लोगों का निमाला जिस जो सरकार खा सकती है वो कैसे जाज करेंगी ये वो ही समझ सकती जातक इसका सवाल ह है कि उनने तीन मंत्रीयों का जो समुव बनाया है, समुव बना के उसमें बात भूल गए, कि उस सरकार का ूर्वर्वर्ती मंत्री हमारे तुल्सी-सिलावट जी, वो इस समीती के सदस्य है, तो क्या उनके भी 6 मेने के साल भर के कारेकाल का वो जाज करेंगी ये इस कबना चाहिए पूर्व कार्यकाल में जो ख़रीदी विक्री जैसा कि और अनों Bay में उन्होंने जिंजन चीजों की प्रिटी वो सरकार ने उनके अनुशंसा पर जो काम किये थे क्या नरोतम मिश्रा जी उसकी भी जाच करेंगे क्या वो जोती राजित सिंदिया जी ने जो अनुशंसाई की थी क्या जोती राजित सिंदिया के भी जो मुद्दे थे जो जो उन्होंने अनुशंसाई की थी उनके कहने से कलेक्टा रेसपी ट्रांसफर हुए थे क्या वो उसकी भी जाँच करेंगे तो यह सारी बातें सरकार बता दें सरकार असल में यह सब уनका जाँच करना उनका उद्देश नहीं है उनका उद्देश मात्र यह कि लोगों क्यानऐ कर दिया जाießen अठाचा के इलजाम लग रहा है ये बस में मजदूरों को जो लाएं जैसे फर्जी बिल पहले पुरानी सरकार में लगे है हमारे पास ज़्यादा समय नहीं था ने था अम उसकी भी चांच करवा देते वह तो वह लग रहा है और ये को लेकर किसको को नहीं हो रहा है जो अस्पतालों क तो इन सब चीज़ों की क्या वो सब जाच करने के लिए तयार है आप भारती जन्ता पार्टी से मैं जवाब चाहता हूं कि वो मैंने इतने सारे मुद्दे उठाएं और वो कमर कसके तयार हो जाएं तो कॉंग्रेस पार्टी भी तयार है आपके दो महीने में हम इतने घोटाल तयार है कांग्रेस पार्टी स्वागत करती ये हम तो साथ में यह भी कहते हैं कि हमने किसानों की करदा माफी की आप उसकी विजाच कराईए हमने सो रुपे में बिजली दी आप उसकी विजाच कराईए हमें खिरू सिती कराने chic पिरोज जी को पूरा सुनके कि चोर की दाड़ी में तिनका सरकार ने क्या निर्ड़ने लिया कि छे माईने में जो काम किये गए हैं उसकी समिक्षा करेंगे उस पे गौर करते हुए उस पे विचार करेंगे अब उसमें जो अनिमेतिता होंगी उसमें उस धंक से दुबरू हुआ जाएगा जो अन्य नितिकत निर्ड़ने लिये हैं उनमें क्या करना है क्या सुधार की गुंजाईश है कि इनको बदलना है वैसा निर्ड़ने लिया जाएगा लेकिन फिरोज भाई और उनकी पार्टी बहुत जल्दी कहते हैं ना जंप इंटू कॉंकूलूजन जा रही है यकीन बहुत सारी गरपड़े होई है इसलिए गवरा रहे होंगे फिरोज भाई हमने तो अभी उसमें इशारा नहीं किया था अभी हमने तो इशारा नहीं किया था हम तो एक सब्सक्रार है मैं मैं आपको रोक रहा हूं वीज में तो चाहां दिन पहले उनका दरुत्तम मिश्रा जी का इस पश्ट बयान आ चुका है और आज बदलापूर जो है वो तौपिक है बदलापूरी तौपिक है आप देखिये तो आपको क्या कनक्ट नहीं हो पाई थे क्या बदलापूरी मैं का कढको ना जो आनिमें मिज्स पाहे होगी ही कोई है वाल कुछी कि गई उनके भाई को जिस तरह से हटाया गया, उनके OSD पर जिस तरह से कारवाई की गई, जेल फेजा गया, क्या ये सब बदलापुर था? देखिए, एट एंडरिंग की जाच जो है, जो वर्तमान में आज की तारीख में सीम सेकेटरी हैं, उन्होंने दी थी, और उस वो जाच जो है, सरकार के पास लंबित्ती उसको आगे बढाया था, हमने किसी का अगर रूटीन ट्रांसफर किये हैं, तो बहुत सारे लोगों के हैं, बहुत सारे लोग हैं, भारती जनता पार्टी में, किसी का तबादला कर देना तो बदलापूर नहीं होता, मैं तो इस पर समझता हूँ, इस पर समझता हूँ, आपी राइभी दूँगा, रिकार्ट बदरिया, क्या कहेंगे आप से, देके फिरोज भाई, अब आप कह बदलापूर था या नहीं था, मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ, कॉंग्रेस की सरकार थी, कमलनाज जी की केबिनेट ने जो देने लिये, उनकी सरकार ने जो काम की नितिगत हो या प्रशाशनिक हो, उसकी विवेशना ये सरकार की समिती निकाले की करेंगी, इसमें आपक जनूर है, उनको अपनी बात कहिए दिए फिर मोका दूँ, ये बात जनूर है फिर दोजवाई, कि जिन अनिमितताओं के कारण आपकी पार्टी में बोखलाहट डिख रही है, अगर वैसा है तो उसके उपर भी यकीनन उसी ढंग से विचार होगा, जिससे पार्टी, कॉंग्रेस की बहुत सारी नीतियों का हम विरोध कर रहे थे, उसके उपर कैसे आगे काम करना, ये विचारनी बिंदू होगा, कॉंग्रेस की सरकार ने जो अनिमितताओं इनके कारेकाल में हुई होगी, यकीनन उसके उपर भी विचार होगा, और उसके उपर भी ये समीती की गौर करेगी ही करेगी, जिस तहरे से मैंने उससे सवाल किया था, कि क्या कारवाही बदलापुर की है, नरतर दर्तर मिलतर मिश्रा, उनका स्टाफ और उन्हें ग्रेद्ने की सारी कोशिशे की गई, तो उस पर कुछ कह रहा चाहेंगे, उनका जो जवाब था, ने इन्हे जो चुनाओ लड़ा था, उसमें इन्होंने क्या एजेंडा फिक्स किया था, कि भारती जंदा पार्टी के कारेकाल के कामों के लिए हमें गायोग बनाएंगे, जाचायोग बनाएंगे, यह नहीं बना पाए, 15 महीने तो रहे न, काम करते रहे, फिरोज भाई, बहुत समय ह जो पुरन चेमें की सब्सेने के काम किये, जो अधिकारी भारती जंदा पारिटी की सरकार में जो, जहां काम कर रहे थे, उन्हें वहां से आपने प्रताण समी बदली कि, प्रतारं समी भारती में, आपके इक्षा से, आप जब सरकार में है, तो बिलकुल व्रिकञाडी को अधिकारियों को पधस कर सकते हैं जिसे आपकी टूनिंग जम्कियों जिन को आपको जिनका घ्यान ग्यादा लगता हो लेकिन आप कब प्रतारणा सवरूप काम हो देजिन काम कम उन्ट स कि सुरूप काम हुआ था चलिशां पहुना Anda नरुत्तिम निश्राजी को सब्स्कित हे श्रकां और हमारे। नरुतब प्रफ यह को समया उसके कारिया गें मिसराश्य एकुरत की डिशाजी को in हमें 27 अठान का उस द té voter में आख कर ला हैं वो तो हमारी सरकाद नहीं मनजूर करी थी याज जारी करी थी ये टेंडर वाले मामले में उसमें तो आगे बढ़ना ही चाहिए ता लेकिन आप कहा है मांदारी से आगे बढ़ी आप तो केवल भाधी जन्ता पार्टी के घेरागारी के दश्टी कोंड से उसमें प्रयास करते रहे और जहां आग जली थी वहां तक प्रयास बदरिया जब उसे धुआ था थे तो आपने जास शुरू किया उस सरकार के सबसे चहेते अफसरों में से एक है आज की तारीखी ने ने ऐसा फोर्स लीव वाला मामला नहीं था लीव पे वो गए थे यह बेजा रहा हूं देखें मैं बात जो बता रहा हूं कि जब उनके सामने मामला लाया गया तो उन्होंने जाच के लिए आदेशित किया और उसके लिए एजेंसी पी डिप्लॉई की गई जहां तक विश्या धुआ उठने का नहीं देखें धुआ बुनना इन्होंने प्रयास किया जहां आग नहीं थी जहां चंगारी नहीं थी वहां पे उस तरह का इन्होंने धुआ बुनना अरे जहां असल आग थी जहां असल गल्पिया हुई थी अनिमित्ता हुई थी उस तरफ तो इनकी सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो पज़्दा महिने में काफी कुछ मामला हो जागर हो जाता सही स्किती का अब लेकिन हम करेंगे देखे इस पश्ट बात है कि भारती जनता पार्टी सिर्फ ध्यान मोडने का ये काम है मैं एक भी बात का मेरा जवाब नहीं दे पाह है मैंने कहा कि सिंद्रया जी ने जिये जो अनुम संसाहे की उसकी जाच करेंगे करेंगे को भारती जनता पार्टी में है्---- साहस कहने का थिये जो आथा के टो चुश का था बरूप कुछ का там और दिदा कि ने किस दृटा…… आप बताईए ना आप रखिये बाते दूसरी मैंने हमने तो यह भी कहा है कि आप अनुशंसाओं पर आ गए यह कि यह ऐसा हुआ जो नीतिगत निर्ड़ा वो नीतिगत निर्ड़ा को बदलेंगे जिसमें एक मंत्री जो कुरानी सरकार का है वो ही आज समीती का सदस है तो कैस मुझे यह बता दीजिए आप और हम तो कॉंग्रेस पार्टी सामने फ्रंट पे आके आप से कहते हैं कि 6 मंत्री तो आपके पास हैं बाकी के बचे 23 लोग तो 23 लोग भी आपकी मदद करने के लिए तयार हैं आप बताईए कब आना है कहां आना है कौन सी फाइल की आपको ज बारे में और हम तो साफ ये भी कह रहे हैं आप से कि हम तो ये भी मांग कर रहे हैं कि अच्छा है आप समीच्छा करा रहे हैं तो हम ये भी ये कि आटा-चोरी का प्रकरान एक गौलियर का इसकी जाच करा जिए अभी तक F.I.R. नहीं लिखाई गई है उस मामले में लोगो लिखा दिया लेकिन F.I.R. नहीं लिखा नहीं गई है अब आप आटे जिंता पाई हमाई है कि 10 किलो आटा आता है तो अब ये में लोगो चली कर सकता है असदिर कि गें लिजुक्त लिए एक विकास मंदरिया एक वेट हुजएये फिरोच सीथिकि आप कह रहे थे कि उसके लिए तो बाकादा टेकनिकल लोग और बहुत तरह के लोग वो लोग जो इस तरह की चीजों में वो विवागी अजिकारी जो इस तरह की इटेंडर में शामिल इसकी क्रिया में शामिल रेंगें। कर सकते उन्हें नहीं घेरा आपको ऑफ से सीरे life कर दुक् Hermas सरकारों के यह जो तरीके हैं जैसे सरकार ने भी उस बहुँ चर्थित अफसर को जिसने बहुत दिलेरी के साथ बहुत मैनत से इन दौर में तरी ट्रेस जो मामला था उसको जागर किया था उस सबसे पहली जो तेबादले वे उस अफसर का नाउ इसके अलावा भी कई इस तरह की चीज़े जो आपने भी की इनकी निस्ठाएं आपको लगता था कि पिछने सरकारों के साथ हैं आपने बिलकुल उनको किनारे कर दिया वही अभी बेर तमादलों का वही सिलसला चाहिए तमादले अपनी जगह हैं लेकिन जो आपने वादा कि किया ता इसका विकास भी अभी लिकर कर रहे थेने वाला किया था कि आप वादा किया था किअ बड़ी जाच किमईटी करेंगे अगर हम राइने तिक बदले की भावना से करते हैं तो कर दो सुन तो लीजिए अब आपके बापकी तो मास्ट्री के गोटालों में मुझे पता है 1200 कंप्लेंग ती हैं एसाइटी के पास व्यापम की जिसमें से 189 जो हैं इसी पाई गई जिनको सन्यान में लेकर जाच किया जाना चाहिए स्यास्त की फाईल नहीं मिल रही थी पूरी मंतरों की लिकिए पूरी बाता आयप एक और मंत्री नहीं जाच बठाई क्या है के सुपरती है केस किया था यो डबलू कोई सरकार के कंट्रोल में नहीं होता यह यह रच्छा रोपन का मामला हो यह नो मंत्रियों ने विदासमा में तो एक तरह से क्लीन चिट कहीं नहीं दी थी हमने मंसौर के गटना की तो जाच पुलिस करके लाई थी जिसमें हमने तो यह माना था कि यह घटना जो है यह जो है यह जो है नहीं नहीं उसकी तो मेरे पास नोटशीट की तौपी है उस पर तो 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 देखाओ उने नाजगी जताईत की उसका कि जाच पीती हाँ यह हो सकता है कि वो कुछ मिस्कंड़क्ट हुआ हो लेकिन हमारे मिनिस्टर ने साफ ता था तो सरकार की तरफ से साफ इस परश्ट हुआ था कि हम इसकी जाच चल रही है इतने सारे गोटाले हमने पंदरा दिन में कर दी अब आप भारती जंता पार्टी में जाके पाक साफ साफ सुत्रे हो जाते हैं अपने आप ही हो जाते हैं आते ही सबसे पहला काम सिंद्या जोती राजित सिंद्ध एक मिट मैं आपकी बात नहीं सुन पाया मैं कंप्लीट करूँ आप सवाल कुछेगा जाच की आप ने आपने जाच की वाधा किया तो आपने जिन्ता से आप कह भी रहें कि लोग जेल चले जाते हैं अगर आप जाच करते तो जाच चल रही है जिस जो शिकायत प्रभाज जिए ने की ती जमीन गोटाले की शुपरी के और गॉलियर के वो शिवराज सिंगी ने कुरसी पे बैटते ही सबसे पहले उस जांच को बंद किया आप देखिए हालत देखिए इस सरकार की कि ये में ये किसी भी चीज़ को प्रशय दे सकते हैं इनके सांसत की बात नहीं सुन सकते ये तो इसी बात का जवाब देतें कि जोती राजित सिंधिया के खिलाब क्यों जमीन गोटाले की जांच बंद की गई कुरसी पे बैठते ही इसी बात का जवाब देते नरुत्तम श्राजी देते इस बात का जवाब अगर आपकी आपकी हमारी सरकार ती 15 महने में हमने बंद नहीं की जबकि कि वह हमारी पार्टी छोडने की दंकी देते थे बहुत सारे अमारे तो बड़े नेता थे वह हमने बंद नहीं कि आपने क्यों बैठते ही कुर्सी पे बंद कर दी जोती राजित सिंध्या के खिलाब जाने कई बार इसकी शिकायत की वित डाकुमेंट्स आप ही की पार्टी के लोगों ने शिकायत की और आप ही की फार्टी ने उसको बंद कर दी क्या एका नहीं है वही है पार्टी में या मिलमांट के खापी रहा है अपार जवाब दीजिए वो निया जी फाइल आपने अपनी जाती होई सरकार के आखरी दौर में रियोपेन कराई संजाइ पाथक के रिसॉर्ट से लेकर की वाइनिक तक कई तरह की कारवाईयां आपने इस आखरी दौर में की पह प्रेड़ना से प्रेड़ित नहीं ती अगर हमने आखरी दौर में की कभी भी की की तो सरकार तो पास साल की होती है यह इस सरकार ने आते ही वो बंद क्यों कर दी जबकि इनीके सांसद ने वो शिकायत की थी यह सवाल तो यह पूछा जाना चाहिए हमने तो चालू की ठीक ह अगर को पुलिस वाला चोर को पकड़ लाया तो चोर को पकड़ लाया तो ठीक है अब यह यह बात का हुदता है कि जिसने छोड़ दिया तो आप पहले उसको पकड़ेंगे कि इस ने क्यों जोड़ा हमें इस बात का जबाब चाहिए मेरी तरफ से बहुत सारी बाते जो मैं रखना चाहता था पूर में ही रख दी कि इन्हों ने चुनावी एजेंडे में घोशना की कि जहां चायोग बिठाएंगे आप कह रहा है कि राइडने टिक सोजने था हमने ऐसा कोई काम नहीं कि भालती जन्ता पार्टी के नेताओं को कोई हाली हो अरे साथ क्या जन्ता को भूकर दे रहे थे क्या बददापुर की कारवाई करते तो एक ही दिन में पहले ही दिन इनके नेताओं को जेल भेज सकते थे हमने उसको जाच में डाला और तहा ये भी कि जब अगली बार आप जब चुनाव में जाएंगे तो आपका चुनावी एजेंट ही होगा कि हम भारती जंता पार्टी सरकार में अगर आ गए तो भारती जंता पार्टी के तो पहले दिन जेल के अंधर करेंगे आप ये चुलावी अजेंडा लेकर ये लोकतन पार्टी काम पराएं ये लोकतन पी सोचे आपकी ये प्रशाश के करती आपकी प्रशाश के आपकी मुझे बड़ा है इस जंत्स आप राजनी पी करते हैं आप तो आपके उपर को अभी हो इनभी आपकी अपर कोई अख्रमक रवय्या अपना इनभी आओ हमें सर्कार चलारा है, वन्हें पहली बार में कहा, आपने क्या 6 महelles में काम काच किया उसकी समिक्षा की जाएगी मैंने कभी नहीं कहा कि अनिमित्ताओं पर हम आपसे बदलापुर के रूप में कारवाई कोई चाहते हैं और कोई अनिमित्ता होगी तो प्रशाशनिक रूप से उसके उपर भी कारवाई होगी ये ज़रूर बात हो सकती है दूसरी बात आप बार बार आपको लग रहा है कि जो राइडनेटिक ताकत भारती जन्दा पार्टी में जुड़ी है अब उसको बार बार सिंदिया जी के नाम गो लेके आप बार बार एक तूटब कही राइडनेटिक विरोधियों में प्रतिपक्षियों अपने प्रतिपक्षियों में तूटर पैदा करने का प्रयास कर वह फिरोध भाई देखिए बड़ी इस पश्टिता से जो हमारे पास सूचना याती है उस आधार पर हम राइडने टेक अरोप भी लगाते हैं शिकायते बीकरते हैं इसके बाद में उसके उपर प्रशाशनिक जाचे होती हैं कारवाईया होती है कोर्ट तक भी मामले कर जाते और यह पूरी जो प्रक्रिया है इसके तहट जो कि अब सिंधिया वेदाग है उसके लंबे समय से जो आरोप लगा रहे थे वह आरोप समाप्त हो गए समयों समाप्त हो गए इसलिए कि वह आपके साथ है और आपने वह फाइल बन कर दी और आपने वह फाइल बन कर दी वह वह आप आप आपकी सरकार में थे तब क्यों नहीं काम करते रहे हैं करा आपने तब भी जाच कर आई थी जाच की ऊपर काम आपने तो नहीं हमारे नेटा के खिलाप जाच आज आज आप ने बन्द करके पूरे एजएंसियोंके हां पाठ दी आपने यह साथ कर दिया तो उससे दिकियोंने आपनी नात कह गया दी ती तो यह वह ज़िए ना य जब एक बार वो क्लोस हो चुका हो कुलोस कब हुआ था आपके कारकाल के 14 महीने में हुआ था और तब भी आपने तरक दिये थे पदेन अधिकारी कहीं का डीम हो कहीं का एडीम हो अधिकारी हो अपने का अपने पद पे रहेंगे उस पद के तहट जो जाचे आती है उनको करता है करने का माईने यह नहीं होता है कुछ दिन पहले ही पदस किया आप सार बहुत जल्दी आपने बदल दिया लेकिन यहाद निज है अब आज कल बहुत इस पद्दरिया आप से अंतिपर के लिए इस परचा होगा विकास पूरी हो जाएगी और इस जाच के बाद क्या लगता है कुछ भाईयार दर्जोगी मद्विदेश में कुछ अन्य तरह की चीज़े होंगी और पिछली सरकार के बहुते सारे देड़ने उलड़ देंगे यह क्या लगता है इस और दूसरी एक सवाल मेरा आप से और है कि पहले सवाल यही खड़े हुए थे कि सरकार अलखमत में थी और अलखमत में जब सरकार थी तो उसने जो निड़ने लिये हैं उसकी समीख्षा की जानी चाहिए अलबपत में अगर आप के बाद में जाती है जब विधान सवा में वह अपना भूमत तो इस समय से ही आम माल ले तो यह तकरीबन एक महने का कारका उसमें दो यह तीन के बैटके हुई थी रिलाइस को फाइदा पहुंचाया गया था कुछ इस तरह की चीज़े होगी तो या तब यह कारवायों बश्याच करने की बात आप कर रहे थे या पीछे छे मेने की करने के बात बहुत तो गेरने चाहते हैं जो शाषग की दरब से बात आई यह दो छे महीने के कामकाज के लिए समिक्शा की समीति बनाई गई है तो चे महा कार्यावदी जिस समय को लिया गया है वो चे महा बड़ा इसपष्ट है देखें मैंने आपसे पहले भी कहा कॉंग्रेस ने कुछ नितिकत निद्दे लिये हैं आपने पताया जब सरकार में संतुलन बिगड़ने लगता है और इनके विधायकों का असंतुलित होने लगे थे पता इनको लग गया था हम सबको भी पता लगना था तब विशेष करके गलत निड़ने लेने की आशनका जादा बन्ति है इसलिए वो छे महा का प्रिएट वकला गया है इसका मैंने यह नहीं इन होता रिज्वान भाई इसका मैंने यह नहीं तो अगर इस वो गलत नहीं न एक साल पहले लिए लिए थे और हमें है इस संबल नहीं की है उसको और जले तैस्डी बनाया गिया और जो उसमें गड़बढ़िया होती उसकी ज्याच कि गई मंतरी वैक्ति से केवल नहीं होता मामला कैबिनेट एक जॉइंट जिम्मेदारी की जगा होती है कैबिनेट तो जो कैबिनेट थी वो कमल नाच जी की थी उनके साथ में मंब हमें तो नहीं मालूम कैबिनेट में अंदर किस में बैढ़ किया था उससे प्रस्ताओ को और किस ने उसे समर्थन कैबिनेट के अंदर दिया थे जब नॉत्वथन निकल के आता है तो जो तो इस लिए विख्टी इधर उदर था इससे रही कि हाँ कमलाज जी कही इधर उधर हो जाते तो अपन ये बात कर सकते थे मुझे लगता है कि ये बाते करते रहेंगे तो अनंत काल तक चलती रहेंगी बुद्धे की बात ये है लेकिन आप देख आप ने गज़त ये किया कि छे साल के जिस कारकाल की आप जाज कर रहे है उसी कारकाल की आप जाज कर रहे है उसी कारकाल की आप जाज कर रहे है ये कैसी कामेटी है इसमें क्या दिक्कत है इसमें मेश्य जांच मेंगेरं या जांच में नएुटी की जांच करनी है लिए जिसकी जाच करनी नहीं जिद्वान भाई थाने दार मामला यहां पर नहीं होता है लिए भाई यह सब मुहावरे अपनी जगा अलग है अगा सुनिये तो मेरी बात है अरे थाने की बात आपने कही अगर थानेदार से गल्पी हुई होगी तो वोट नामचे में उसी को लिखना परता है मुझसे क्या गल्पी हुई है यह छोड़िये मुहावरे और कीवदंतिय पहले पाई मुद्धे की बात जो आपने गंबीर बात करीव सका गंबीरता से उत्तर देना चाहता हूँ विकास हो जष्टार हम ऐन आफे पैसे बने का है विकास, बुक्या केहना चाहर है। इस लधु इबरातं सिंध् कुहान वो स्यंतटारे हुए मुख्ध मंत्री नहीं है जंता करांदा हम और उब वुख्ध मंत्री जो है खबला करके मुख्यमंत्री बन गया तो अब वो जन्ता के सुईकारे हुए मुख्यमंत्री की नितीगत फैसलों की जाच करेंगे आप देखिए इससे बड़ी लोकतंत्र की हत्या नहीं हो सकती कोई यह अंकर गरित बता रहा है यह इन्होंने अगर किसी को प्रलोबन द अगर आप समझेंगे तो फिर आप कॉंग्रेस कैसे रहेंगे मैं कितना ही समझाने का प्रयास करूं जनता समझ चुकी आप नहीं समझेंगे अगर आप समझेंगे तो फिर आप कॉंग्रेस कैसे हो गोए दूसरी बार अगर आपको कोई किसे कौई कानूनी गल्टी लगती है तो कानून के दर्वादीया आपके लिए खुलें मैं तो यही कहूंगा कि तर्क मत करईए बेहस मत करईए इसकाम पर अगर आपको कहीं तो राजपाल मौधाय मुख्यमंत्री को शपत नहीं देखें सर उसकी बात नहीं है आकेले राजपाल की मैंने तो आपको राजनेती चिता और उस्टेकल चन्ता पर मैं नहीं जाना चाहता उसके लिए तो स्ट्रीम कोड़ भी आतुर का है यह गए थे इनने वापस लोड़ाया गया है तो जन्ता ने को नटारा था वो खबला करते वापस आगया और उसको किया करने के बाद हो विए तो प्रस्ताओ आया ता उस प्रस्ताओ के उपर पूरी कांग्रेस क्यों है इसके बात क्या इस विशय पर चर्चा कराते रहेंगे क्या क्या इस विशय पर कुछ कहना चाहते है तो उसके ऊपर भी यह सरकार अगरिम कारवाया नियम अनुसार करेगी करेगी इस मामले में कोई सब्सक्राइब करेगी इस विशय पर चाहिए पर सवाल है कि छे में नहीं क्यों एक मैंने क्यों नहीं एड़ साल क्यों नहीं अब मेरे पास बतने ही हैं अब अब इजार दीजे इस आविराश होते हैं बहुत कुछ चीजें पर दवाव बनाने के लिए भी होते हैं और आप देखते हैं कि पीछे बड़े-बड़े अंदोलन हुए युदा सिंग सरकार नहीं रही कमला सरकार बन गई अब फिर तुरहर काल में एक नए से-से एक जाज की बात चुरू हुई है वाकाइदा एक मंत्री मंदल समीती भी ब सपाव तक निशाना बना गगया उनको भी बनने की गोशिश की गई गेरने ने की कोशुस ही और दूसरे मंत्री वो हैं, जो जिस कारकाल की जाच होगी उस्में वह मंत्री थे तो चलिए अभ देखते हैं किस तरही की जाच कैसे की जाती है या अपनेसाथ भी कारवायों को पर जाज की जाती हैं इसके पीछे का मकसद क्या है यह तो आने वाला है वक्त ही बताएगा कि यह समीति जब जाज करेगी तो इसके रिजल्स क्या होंगे कौन-कौन घेरे में आता है देखने वाली बात होगी फिलहाल तो राजनीति समीति के गटित होने के बाद किरिशितaw आगे आगे आばい आरोप पत्यारोप supuesto के दोर की शुरू हो गये हैं आगे- जिस तरह से समीति बनाई गई है कमलना सरकार के जो आखरी के 6 महीने के कारकाल हैं उसको लेकर ये समीति जाच करेगी और इस समीति में उन्हें भी सदस से बनाया गया है जो कमलना सरकार में कैबिनेट मंत्री का दर्जा रखते थे तो अब देखते हैं कि जाच किस तरह से आज के आता है क्या कुछ होता है देखना दिल्चस्पोगा फिलाल दीजिये जारत नमस्कार